हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। तो गाइस, अगर आपके पास whipping cream है लेकिन Electric Beater नहीं है या इलेक्ट्रिक ब्लेंडर नहीं है, तो आप बिना बीटर के या बिना इलेक्ट्रिक ब्लेंडर के इस तरह की परफेक्ट पिक्स वाली whipped cream कैसे बना सकते हैं केक डेकोरेट करने के लिए, वही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्हें केक तो बनाना है लेकिन उनके पास क्रीम फेंटने के लिए या whipped cream तैयार करने के लिए Electric Beater या इलेक्ट्रिक ब्लेंडर नहीं है। तो नहीं है तो भी आप बस घर की ही कुछ चीज़ों से परफेक्ट तरीके से स्टिप पिक्स वाली whipped cream तैयार कर सकते हैं। कैसे करनी है चलिए वीडियो शुरू करते हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा, पसंद आएगा। पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइज whipped cream तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल में whipping cream ले ली है अराउंड 200 सौ एम एल के करीब। तो यहाँ पर इसे फेंटने के लिए, आप बीट करने के लिए हम लोग घर की ही कुछ चीज़ें यूज़ करेंगे, जैसे कि इस तरह के बलून विस्क वगैरह सबके पास होते हैं। इस तरह की छोटी वाली, बड़ी वाली, चाहे कोई भी आप लोग यहाँ पर यूज़ करें। अगर आपके पास ये नहीं है बलून विस्क तो आप इस तरह का जो फोर्क या कांटा चम्मच होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम पाँच या सात मिनट इससे ज़्यादा लगेगा। चलिए गाइस, अब हम लोग ये जो छोटी वाली बलून विस्क है उसी से ये whipped cream कैसे तैयार करनी है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको एक बात ध्यान में रखनी है या ज़रूरी जो भी कुछ बातें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। सबसे पहले जो आपकी क्रीम है गाइस, whipping cream है, वो एकदम चिल्ड होनी चाहिए, एकदम ठंडी होनी चाहिए, लेकिन उसमें आइस क्रिस्टल्स या बर्फ़ के दाने बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। आप लोग एकदम ठंडी वाली चिल्ड वाली whipping cream ही यहाँ पर यूज़ कीजिए। अगर आपके यहाँ पर ज़्यादा गर्मी है, क्योंकि अभी समर सीज़न चल रहा है, गर्मी का मौसम है, तो ऑब्वियसली गर्मी है, तो आप लोग इस तरह से जो बाउल है गाइस उसके नीचे थोड़ा सा बर्फ़ ले सकते हैं, नहीं तो जो ठंडा एकदम चिल्ड वाला ठंडा पानी होता है वो भी ले सकते हैं। उससे क्या होगा, हमारी जो whipped cream है वो जल्दी बीट होने में मदद होगी, क्योंकि गर्मी की वजह से कई बार क्रीम जो है वो फेंटने की वजह से मेल्ट होने के चांसेस होते हैं। तो आप लोग उसका टेम्परेचर है वो मेंटेन रखने के लिए इस तरह से नीचे आइस क्यूब्स या एकदम ठंडा चिल्ड वाला फ्रिज का पानी यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, मैंने तो यहाँ पर इस तरह का प्लास्टिक का बाउल लिया है, लेकिन आप लोग यहाँ पर स्टील का बर्तन अगर यूज़ करेंगे ना तो आपकी क्रीम पाँच मिनट जल्दी से तैयार हो जाएगी, क्योंकि स्टील के अंदर से अच्छी तरह से वो ठंडी रहती है, एकदम परफेक्ट तरीके से उसका टेम्परेचर मेंटेन रहता है, तो आपकी जो क्रीम है गाइस वो जल्दी बीट होने के चांसेस है। मैंने यहाँ पर प्लास्टिक का बोल लिया है, आप लोग स्टील का ले सकते हैं। तो शुरुआत में आपको पाँच से सात मिनट तक इस तरह से इसे फेंटना है, ज़ोर ज़ोर से आपको फेंटना है। जितनी आपकी फेंटने की स्पीड होगी उतनी ही जल्दी आपकी क्रीम तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैं इसे इस तरह से लगातार चला रही हूँ गाइस। एकदम ठंडा चिल्ड पानी मैंने यहाँ पर लिया है और इसे इस तरह से आपको जैसे हम लोग बटर या मक्खन निकालते हैं ना, उसी तरह से आपको इस तरह से इसे चलाते रहना है।
इस तरह से बलून विस्क से या चम्मच से क्रीम तैयार करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है गाइस, क्योंकि Electric Beater है, इलेक्ट्रिक मशीन हम लोग अगर यूज़ करते हैं तो जल्दी काम हो जाता है पाँच या सात मिनट में। लेकिन जिनके भी पास Electric Beater या ब्लेंडर नहीं है वो तो इस तरह से ये तरीका ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। कभी-कभार ही आप लोग केक बनाते हैं तो ये तरीका बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। और हाँ, जब भी आप इस तरीके से क्रीम तैयार कर रहे हो ना तो साइड की लगी हुई बाउल की जो क्रीम है ना उसे अंदर डालना ना भूलिए, क्योंकि साइड की क्रीम जो होती है वो फिटती नहीं है या बीट नहीं होती है तो वो बाद में हमारी पूरी क्रीम को मेल्ट कर सकती है। तो साइड्स की लगी हुई जो क्रीम है वो भी आप अंदर डालें और फिर से इस तरह से बीट कीजिए। यहाँ पर आपके हाथ की कसरत थोड़ी सी ज़्यादा होती है, देख सकते हैं यहाँ पर मेरे हाथ थोड़े से लाल हो चुके हैं, लेकिन पंद्रह से सोलह मिनट में आपकी इस तरह की क्रीम तैयार हो जाती है। जिस तरह से आपके बीट करने का या फेंटने का स्पीड होगा उतनी ही जल्दी आपकी क्रीम तैयार हो जाती है। लेकिन मुझे लगता है नहीं है Electric Beater और किसी का बर्थडे आ रहा है, एनिवर्सरीज है, तो आप लोग केक बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से ज़रूर यूज़ करें। तो पूरे चौदह से पंद्रह मिनट के बाद देखिए मैंने इसे लगातार चलाया है, बीच में मैंने बिल्कुल भी इसे नहीं छोड़ा था। अगर आप थोड़ा सा इसे फ्रिज में भी रखना चाहते हैं बीच में तो रख सकते हैं, फिर से बीट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारी क्रीम तैयार हो चुकी है। अब इसके बाद मैं इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रिज में रख दूंगी ताकि इसका टेक्सचर और थोड़ा सा स्टिफ हो जाए और हम लोग बाद में इसे केक के ऊपर डेकोरेट कर पाए। तो आप लोग भी इस तरीके से बिना Electric Beater से, बिना ब्लेंडर से परफेक्ट स्टिफ पिक्स वाली क्रीम तैयार कर सकते हैं। मैं ऐसा तो नहीं कहूँगी कि एकदम Electric Beater की क्रीम जैसे तैयार होती है वैसे ही तैयार होगी, हल्की सी सॉफ्ट रहेगी ये क्रीम, लेकिन आप लोग जब इसे फ्रिज में रखेंगे और बाद में यूज़ करेंगे ना तो आपकी केक की परफेक्ट आइसिंग इससे हो जाती है। तो आप लोग ये तरीका ज़रूर यूज़ करिए और ये वीडियो, ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.